गुड मॉनिंग डिये स्ट्वेंट आज किस के इंटर फेर की वीडियो में आपका स्वागत है यहां पर पहला क्वेस्टेन है कि हाल ही में आश्ट्रेलिया के किस पूर्वर आलराउंडर खिलाडी का निधन हो गया तो यहां पर आप्शन नंबर C है एलन डेविडसन देखें उनके अचानक निधन से क्रिकेट जगत में शोक की लहर दड़ गई है उन्होंने दस साल तक आश्ट्रेलिया टेम का जो है कि उसमें प्रदर्शन किया है नेक्ट क्वेशन है कि निमने में से किस देश ने 5 से 11 साल के बच्चों के लिए फाइजर टीके को मंजूरी देदी है फाइजर टीका तो यहां पर आप्शन नंबर B है यानि कि अमेरिका अब देखें अमेरिका खाद्य और आवसधी प्रसाधन FDA ने 29 अक्टूबर को जो है कि 29 अक्टूबर 2021 को मंजूरी दे दी और इसी के साथ फाइजर टीका जो है बच्चों को लगने वाला अमेरिका का जो है कि पहला टीका बन गया है ठीक है नेश्ट है कि जलवायू वित के लिए विक्सित देश वर्ष 2023 में कितने बिलियन डॉलर का फंड जुटाने में सक्चम होंगे तो यहाँ पर ओप्शन नंबर A है यानि कि 100 बिलियन डॉलर नेश्ट है कि पंजाब के पूर्वा मुख्य मंतरी कैप्टन अमरिंदर सिंग ने कांग्रेस पार्टी से इस्थीपा देकर अपनी निम्ने में से किस नई पार्टी का एलान कर दिया है यहाँ पर ओप्शन नंबर A है लोग कांग्रेस पार्टी आखिर में कैप्टन अमरिंदर सिंग ने आखिरकार कांग्रेस पार्टी को अलविदा कही दिया और उन्हें ने अपना जो है कि एक नया पार्टी बनाने का एलान किया है जिसका नाम होगा लोग कांग्रेस पार्टी नेश्ट है कि भारत और विश्व बैंक ने किस राज्य में स्वास्ति प्रडालियों को मजबूत करने हेतु समझाओता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं तो यहाँ पर आप्शन नमर सी है मेगाले ठीक है तो इस परियोजना से राज्य की सभी 11 जीलों को लाब मिलेगा नेश्ट क्वेश्चन एट यहाँ पर कि चीन ने अमेरिका की किस रिपोर्ट को बैज्यानिक आधार पर विश्वसनियता से रहित बताया है तो यहाँ पर आप्शन नमर सी है कोवीट की उत्वत्ति का बहुत धीक मुल्यांकन आज के लिए इतने करेंट अफेर की क्वेश्चन बाकी आप इंस्टाग्राम पर जुड़ चाहिए हमसे अगर चैनल पर नए है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए बाकी चीचों के लिए मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम